So hello everyone, this is Ankit, welcome back to my channel. GK में पांच क्वेश्चन आएंगे, जितनी भी वीडियोस मैं आपको करवा रहा हूँ इनफ होंगी। प्लेलिस्ट बना दी है जीके की, डिस्क्रिप्शन पर लिंक मिल जाएगी, सारी वीडियोस देख लेना। इंग्लिश में पंद्रह क्वेश्चन आएंगे, कुछ भी पढ़ने की कोशिश मत करना, जितना प्रैक्टिस कर सकते हो कर लो। इंग्लिश में प्रैक्टिस करने के लिए कहीं भी कुछ भी नहीं मिलेगा। कमल सर ने बहुत मेहनत करके तीस से पैंतीस दिनों में डेली एक से डेढ़ घंटा काम करते थे और पचास मॉक टेस्ट तैयार किए हैं Coastguard English के लिए। डिस्क्रिप्शन पे आपको लिंक मिल जाएगी, उस लिंक पे क्लिक करके जाके वो मॉक टेस्ट परचेज़ कर लेना। प्राइस सिर्फ पचास रुपये, एक मॉक टेस्ट का उन्होंने एक रुपये रखा है, पचास मॉक टेस्ट पचास रुपये। वो मॉक टेस्ट अगर आपने लगा लिया अगले तीन से चार दिन में, पचास मॉक टेस्ट आप तैयार करो, इतना पता है कि पूरा पेपर करके आओगे। डिस्क्रिप्शन पे आपको लिंक मिल जाएगी। चलो जीके का टेस्ट है, ठीक है, पच्चीस क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं। भारत में बनी पहली बोलने वाली फिल्म कौन सी थी? Which of the which is the first Indian speaking movie? So बस दो सेकंड का टाइम रहेगा। राइट आंसर इसका हो जाएगा Alam Ara, option number C. ठीक है, स्पीड से करेंगे क्योंकि टाइम उतना हम जीके में नहीं दे सकते, पाँच नंबर की आएगी। किस दिन एड्स दिवस मनाया जाता है? On which day world AIDS day observed? Right answer इसका हो जाएगा प्रत्येक वर्ष एक दिसंबर को विश्व एड्स दिवस मनाया जाता है, world AIDS day. Next question, question number three, प्रसिद्ध उपन्यास the guide के लेखक कौन है? Who is the writer of the novel the guide? Right answer option number B, R K Narayan. Next question, question number four, वह प्रथम भारतीय कौन था जो ब्रिटिश संसद का हिस्सा बना था? प्रथम भारतीय, पहला भारतीय, who is the first Indian who become a part of British parliament? Right answer इसका हो जाएगा Dada Bhai Naoroji, option number B. Clear. Next question five number, विश्व का सबसे बड़ा कॉफ़ी उत्पादक देश कौन सा है? Which country is the biggest producer of coffee? Exam oriented question करवा रहा हूँ सारे। Right answer option number A, Brazil. Next question, question number six, N Rajan किस किस क्षेत्र से संबंधित है? N Rajan is related with which sport? So N जो राजन है वो आपके वायलिनिस्ट हैं। सो ऑप्शन नंबर जो सी है वायलिन, वायलिन से संबंधित है। सो जीडी और डीबी के लिए परीक्षा पे मॉक टेस्ट कैसे खरीदे? डिस्क्रिप्शन पे देखो परीक्षा ऐप की लिंक है, क्लिक करके डाउनलोड कर लो, नंबर डाल के रजिस्टर करना, डिफेंस सेक्शन सेलेक्ट करके आना है, यहाँ पे टेस्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक करना, तीसरे वाले ऑप्शन पे यहाँ पे स्क्रॉल करके नीचे जाना, तो यहाँ पे देखो आपको नाविक जीडी और डीबी के लिए टेस्ट मिल जाएंगे। ये टेस्ट परचेज करने के लिए ऑनलाइन मॉक टेस्ट है, हिंदी और इंग्लिश दोनों लैंग्वेज में। सो ऑप्शन पे क्लिक करना, एक कोड का ऑप्शन आएगा, नहीं कोड का नहीं, यहाँ पे दो सौ निन्यानवे मिनिमम पे करने के लिए बोलेगा, ये देखिए। सो दो सौ निन्यानवे आपको पे करने के लिए इस पर क्लिक करना, एक कोड का ऑप्शन आएगा, ये कोड डाल देना, इंडिया में फिफ्टी अप्लाई करना, सीधा सीधा आपको पचास परसेंट डिस्काउंट मिल जाएगा। लिंक और कोड दोनों मैं आपको डिस्क्रिप्शन पे दे दूंगा। Next question, question number seven, विश्व की सबसे लंबी अंतर्राष्ट्रीय स्थलीय सीमा किन देशों के बीच है?
सो राइट आंसर इसका हो जाएगा वो है आपका अमेरिका व कनाडा के मध्य। Option number A will be correct answer. Next question, question number 8, Iraq देश की राजधानी क्या है? What is the capital of Iraq? So right answer इसका हो जाएगा option number A Baghdad. Next question, question number 9, Bharat का पहला विद्युतीकृत रेल मार्ग कौन सा था? Which is the first electric line in India? Important question है, फर्स्ट इलेक्ट्रिक लाइन पूछा गया है। पहला जो विद्युतीकरण रेल मार्ग था वो कौन सा था? सो वो था आपका मुंबई से कुर्ला। ऑप्शन नंबर जो बी है इसका राइट आंसर हो जाएगा। इंपॉर्टेंट है, याद रखना। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 10, अकबर का मकबरा कहाँ स्थित है? ये भी इंपॉर्टेंट है। राइट आंसर इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए सिकंदर लिखा है यहाँ पे, सिकंदरा होगा, ठीक है। अकबर का जो मकबरा है सिकंदरा में स्थित है, सिकंदरा आगरा में है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 11, भारत का राष्ट्रपति बनने के लिए न्यूनतम आयु कितनी चाहिए? What is the minimum age to become Indian president? So right answer 35 year, 35 साल चाहिए मिनिमम आयु आपकी राष्ट्रपति पद के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 12, श्री जो नगर है वो आपका किस नदी किनारे बसा है? Srinagar is situated in the bank of which river? So right answer इसका हो जाएगा option number A Jhelum. Next question, question number 13, हाँ टेलीग्राम पे डेली Test हो रहा है, आज भी Test होगा और Test में जिसकी फ़र्स्ट रैंक आती है उसको हम 50 रुपये गूगल पे, फ़ोन पे, पेटीएम जो भी वो, वो यूज़ करता है उसके थ्रू एज ए रिवॉर्ड दे रहे हैं। तो कहीं ना कहीं एक तरीके से 25 क्वेश्चन का Test भी हो जाता है और 50 रुपये रिवॉर्ड भी मिल जाता है, जिससे वो कुछ पी डी एफ्स वगैरह खरीद सकता है, जो भी उसकी मर्जी है वो करे। सो आज भी Test है, आज शायद शाम 4 बजे के आसपास Test होगा क्योंकि रात में Test गड़बड़ हो जाता है। सो सभी लोग Test देने आ जाना। डिस्क्रिप्शन पे टेलीग्राम चैनल की लिंक है, ज्वाइन कर लेना सभी लोग। बेटी बचाओ योजना किस राज्य में शुरू की गई थी? From which state the save girl child started? So इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए हरियाणा, ठीक है। पहली बार जो बेटी बचाओ योजना वो स्टार्ट करी गई थी हरियाणा राज्य से, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 14, देश का जो पहला प्रतिरक्षा विश्वविद्यालय है वो कहाँ पे है? Where is the Indian first self defence university situated? ये भी इंपॉर्टेंट। सो राइट आंसर इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी गुरुग्राम में। अ, हरियाणा के गुरुग्राम जिले में है। ये आपका जो गुरुग्राम है ये एक ज़िले का नाम है और ये आपका हरियाणा का एक ज़िला है। तो यहाँ पे आपका फर्स्ट सेल्फ डिफेंस यूनिवर्सिटी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 15, उबेर कप किस खेल से संबंधित है? Uber cup is related with which sport? So right answer इसका हो जाएगा option number B badminton. Uber जो कप है वो आपका बैडमिंटन से संबंधित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 16, लाल कुर्ती आंदोलन के नेता कौन थे? Who lead the Lal Kurti Andolan?
So right answer इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, लाल कुर्ती आंदोलन के नेता जो थे वो थे Abdul Ghaffar Khan, option number A. Next question, question number 17, Jallianwala Bagh हत्याकांड कब हुआ था? When was the Jallianwala Bagh? So right answer इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, जलियांवाला जो बाग, जलियांवाला बाग हत्याकांड जो है वो आपका 13 अप्रैल 1919 में हुआ था, राइट। तो ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 18, अनुच्छेद जो 360 है वो किससे संबंधित है? Article 360 is related with. Right answer इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, वित्तीय संकट, फाइनेंशियल इमरजेंसी या फिर फाइनेंशियल क्राइसिस से संबंधित है आपका अनुच्छेद 360। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 19, निम्नलिखित में से कौन सी इसराइल की राजधानी है? Which, which of the following is the capital of Israel? Right answer इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, यरूशलेम। अ, जो इजराइल की राजधानी है वो कौन सी है? यरूशलेम या फिर जेरूसलम जो भी बोलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 20, रंगा स्वामी कप किस खेल से संबंधित है? Rangaswamy cup is related with which sport? Right answer इसका हो जाएगा option number B, hockey. Ranga cup जो, रंगा स्वामी जो कप है वो आपका हॉकी से संबंधित है। Option number B will be right answer. Next question, question number 21, Bachendri Pal किससे संबंधित है? Bachendri Pal is related with which of the following? So सभी को पता होगा, राइट आंसर इसका हो जाएगा पर्वतारोहण से, माउंटेनिंग से, अ, संबंधित है आपकी Bachendri Pal. Next question, question number 22, pin code का जो प्रथम अंक है वो क्या प्रदर्शित करता है? The first digit of pin code represents. This is the most important video of this video, sorry this is the most important question of this video. चलो फिर इसका जो आंसर है वो मैं आप पे छोड़ता हूँ। क्वेश्चन नंबर 22, एक तरीके से ये भी पता चलेगा कौन-कौन वीडियो को लास्ट तक देखता है। तो इसका जवाब आपको देना है, लेकिन बिना सोचे समझे नहीं। एरिया, जोन, स्टेट या फिर कुछ और। प्रथम जो अंक होता है पिन कोड का, 6 अंकों का पिन कोड होता है, उसका जो पहला अंक होता है वो क्या प्रदर्शित करता है वो आपको बताना है। अच्छे से लिखना, कुछ भी मत लिख देना कमेंट बॉक्स में। एक क्वेश्चन दे रहा हूँ होमवर्क के लिए, question number 22, right. Next question है क्वेश्चन नंबर 23, पंजाब का राजकीय नृत्य क्या है? What is the folk dance of Punjab? So इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, भांगड़ा। अब कुछ लोग गिद्दा भी बोल रहे होंगे सर गिद्दा भी है। देखो जो आपका, अ, गिद्दा है ये आपका महिलाओं का फोक डांस है, लेकिन जो भांगड़ा है ये महिला तथा पुरुषों दोनों का फोक डांस है पंजाब का, इसलिए इसका जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। और इसीलिए क्वेश्चन पूछा गया क्योंकि इसमें जो ऑप्शन है वो गिद्दा भी है भांगड़ा भी है। तो पंजाब का अगर राजकीय नृत्य पूछा जाए तो वो आपका भांगड़ा है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 24, भारत की सबसे विशाल जनजाति कौन सी है? What is, uh, which is the biggest tribe in India?
सो देखो आ, कुछ लोग बोल रहे होंगे कि इसकी जो राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा गोंड, जो कि गलत है। अभी तक जो जो मुझे पता है वो मैं आपको बता रहा हूँ। भारत की जो सबसे विशाल जनजाति है वो आपकी भील जनजाति है। ऑप्शन नंबर जो डी है नन ऑफ these, इनमें से कोई नहीं। भील जनजाति जो है, लिख देता हूँ भील। सो ये भील जनजाति जो है वो भारत की सबसे विशाल जनजाति है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर, अगर मैं गलत हूँ तो बताना, क्योंकि कुछ लोग मुझे हंड्रेड परसेंट पता है, कुछ लोग बोलेंगे कि गोंड जनजाति, बट इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा option number D none of these, और राइट आंसर भील जनजाति। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव, और आज की इस वीडियो का लास्ट क्वेश्चन है, इंडोनेशिया की राजधानी पूछ रहा हूँ लास्ट क्वेश्चन में, बताओ what is the capital of Indonesia. हाँ, Jakarta, right answer option number B. ठीक है, सो ऑलमोस्ट दस मिनट में मैंने इंपॉर्टेंट बातें जो थी स्टार्टिंग में वो भी बता दी, क्वेश्चंस भी आपके करवा दिए। तो जीके में इतना ही टाइम देना, ज़्यादा आपको टाइम नहीं देना है। पाँच क्वेश्चन के लिए आप बीस बीस मिनट थोड़ी बर्बाद करोगे। दस मिनट में पच्चीस क्वेश्चन करवा दिए, जितने भी क्वेश्चन करवाएं अभी तक सारे अच्छे क्वेश्चन करवाएं। आज की वीडियो में भी जो थे अच्छे क्वेश्चन थे। अब इनमें से जो टफ टफ क्वेश्चन है जितने भी मैं आपको करवा रहा हूँ उनको बस मत आप छोड़िएगा, वही आपको एग्जाम में देखने को मिलेंगे। ठीक है, वीडियो कैसी लगी कमेंट करके बताया करो। कितनी भी मेहनत कर लो आप लोग अपना प्यार नहीं दिखाते हो, कमेंट बॉक्स में दिखना चाहिए यार। बाकी लास्ट तक कौन कौन आया, प्लीज़ आपको वीडियो कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताओ। बाकी और कुछ नहीं, वीडियो अच्छी लगी हो तो मन हो तो लाइक कर देना, मैं कभी नहीं बोलता हूँ ज़्यादा कि लाइक करो सब्सक्राइब करो। आ, जिसको अच्छा लगता है कंटेंट वो खुद ही सब्सक्राइब कर लेता है। ये ज़रूर बोलूँगा कि टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लो, शाम चार बजे के आसपास टेस्ट होगा एक पच्चीस से तीस क्वेश्चन का, और उसमें रैंक भी पता चलेगी, मतलब जितने लोगों ने उस टेस्ट को लगाया टेलीग्राम पे तो वहाँ पे रैंक पता चलेगी। तो पहला जो रैंक वाला होगा उसको मैं पचास रुपये गूगल पे फ़ोनपे पेटीएम करूँगा, और ये डेली चलेगा, क्योंकि अभी आप देख रहे हो कि चैनल पे व्यूज़ अच्छे खासे आ रहे हैं, अर्निंग हो रही है, तो अर्निंग हो रही है तो थोड़ा बहुत आप लोगों को भी देने में मुझे कोई दिक्कत नहीं है। तो पचास रुपये कभी सौ रुपये इस तरीके से टेलीग्राम पर चलता रहेगा। सो डिस्क्रिप्शन पर लिंक है, सभी लोग ज्वाइन कर लेना। बाकी प्ले लिस्ट सेक्शन चेक करो, कोस्ट गार्ड के लिए जो भी वीडियोज़ हैं मिल जाएंगी। और कमल सर के मॉक टेस्ट मत छोड़ना, मैं खुद ही स्पेशली आपको रिकमेंड करता हूँ कि वो पचास मॉक टेस्ट ज़रूर लगा लेना। डिस्क्रिप्शन पे आपको मॉक टेस्ट की लिंक मिल जाएगी।